नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। हमारी चर्चा का विषय क्या था, हम लोगों ने विद्युत धारा के बारे में पढ़ा, बहुत सारे नियम समझे और उसके बाद में अनुगमन वेग और बाकी सारी चीज़ें भी समझ ली। आज हम इसी क्रम में आगे की चीज़ें समझना चाह रहे हैं। आज हमारी चर्चा का विषय कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, पेन कॉपी उठा लीजिए और बिल्कुल तैयार हो जाइए। हम धारा विद्युत पढ़ रहे हैं। यहाँ पर आज हम किरचॉफ के नियम के बारे में बात करेंगे। चलिए जाइए देखते हैं कि किरचॉफ के नियम में प्रश्न कैसे हैं और उनका जो है सॉल्यूशन कैसे निकाला जाएगा। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे कि किरचॉफ के नियम में विशेषताएं क्या हैं। इससे पहले कि मैं कुछ शुरू करूं, मैं आपको बता दूं कि हमारे पास में जो है बहुत सारे ऐसे अवयव हैं, ऐसे जो है एलिमेंट हैं जिनको हम एक विद्युत परिपथ में उपयोग करते हैं, जैसे कि रेजिस्टेंस यानी कि प्रतिरोध, जैसे कि कैपेसिटेंस यानी कि संधारित्र, और जैसे कि प्रे, प्रेरकत्व। ठीक है, अब इन सारे जो है इसके बाद में हम बल्ब यूज़ कर सकते हैं, हम बटन यूज़ कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। इनके दो सिरे होते हैं और इन दो सिरों को हम कहते हैं नोड। आप ध्यान रखिए कि किसी भी करंट एलिमेंट के वो हिस्से जिन्हें हम दूसरे आ, दूसरे करंट एलिमेंट के साथ में जोड़ने में उपयोग में लाते हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं, नोड कहते हैं। ठीक है, नोड। इसके बाद में हम जो है अगली बात करेंगे कि जंक्शन क्या होता है। जंक्शन का मतलब क्या होता है, देखिए जंक्शन का मतलब होता है कि एक ऐसा पॉइंट, एक ऐसा बिंदु जहां दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक, दो से अधिक करंट एलिमेंट आकर जुड़ते हैं। मतलब किसी सर्किट के, जैसे मैंने अगर मान लिया जाए कि यहाँ पर जो है तीन प्रतिरोध इस प्रकार से जोड़े, तो इन तीनों प्रतिरोध को जोड़ने के लिए जिस बिंदु का मैं उपयोग करूंगा, इस बिंदु को मैं जो है क्या कहूंगा, जंक्शन कहूंगा। अब ये दोनों स्थितियां साफ हो जाने के बाद में हम किरचॉफ के नियमों के बारे में बात करेंगे। हमारे पास में किरचॉफ के दो नियम हैं। पहले नियम को हम कहते हैं जंक्शन का नियम, जंक्शन का नियम, ठीक है, और दूसरे नियम को हम कहते हैं लूप का नियम। दूसरा नियम कहता है लूप का नियम। अब ये जंक्शन का नियम और लूप का नियम क्या होता है ये समझने का प्रयास करें। देखिए, कोई सा भी एक जंक्शन है जहां पर दो से अधिक दो से अधिक चालक आकर जुड़े हुए हैं, ऐसी जगह पर हम क्या नियम लगाते हैं कि यहाँ पर किसी भी जंक्शन पर धाराओं का कुल योग शून्य होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इस जंक्शन की ओर आने वाली जितनी भी धाराएँ हैं, जैसे I one हो गया, फिर आई टू हो गया, इन इन धाराओं को हम जो है धनात्मक लेंगे और यहाँ से बाहर निकलने वाली धाराओं को हम ऋणात्मक लेंगे। और इस प्रकार के से यहाँ पर ना तो किसी विद्युत धारा का उत्पादन हो रहा है और ना ही कोई विद्युत धारा नष्ट हो रही है, बस इनका पुनर्वितरण हो रहा है। तो इसलिए जो है अगर हम इनका नाम आई थ्री, आई फोर और आई फाइव रखें तो हम सीधे सीधे कह सकते हैं आई वन धन आई टू धन आई थ्री धन आई फोर धन आई फाइव बराबर शून्य। अब इसमें जो है I one और आई टू हम चलिए मान रखते हैं, ये इसका नाम, इसका थ्री एम्पियर रख देते हैं, इसका भी थ्री एम्पियर रखते हैं, ये दो एम्पियर है, ये दो एम्पियर है और ये भी दो एम्पियर है। ऐसी स्थिति में मान लीजिए कि इसका हमको नहीं पता है और हमको आई फाइव का मान निकालना है, तो हम देखेंगे कि ये तीन और तीन तो दोनों धनात्मक है, तो तीन धन तीन, और यहाँ देखेंगे ये दोनों मतलब ऋणात्मक होंगे, ये भी ऋणात्मक होगा, तो तीन धन तीन और ऋण दो धन ऋण दो धन आई फाइव, और इस तरीके से जब हम जोड़ेंगे तो यहाँ हो जाता है तीन दूने छः और ऋण चार बराबर आई फाइव, और यहाँ से आई फाइव का मान मिल जाता है जो कि जो कि कितना है, दो एम्पियर का करंट है। तो इस प्रकार से हम लोगों को जो पहला नियम समझ में आया वो है जंक्शन का नियम। अब हम जाते हैं लूप के नियम में। लूप के नियम में क्या जो है, आ, क्या है, देखिए किसी एक लूप में जो है मान लेते हैं हम क्या यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पर प्रतिरोध का उपयोग कर रहे हैं और यहाँ पर हम लोगों ने बैटरी लगा रखी है। अब आपको बैटरी का चिन्ह पता है कि ये धनात्मक सिरा है और ये ऋणात्मक सिरा है। तो अब हम क्या कहते हैं कि किसी भी एक बंद लूप के अंदर कुल मिला के विभव का जो है, कुल मिला के विभव का योग शून्य होता है। अब हम लोगों ने इसको धन 12 वोल्ट ले लिया है और यहाँ पर धारा जा रही है, यहाँ पर आई वन, आई वन मतलब आई आर वन और यहाँ पर आई आर टू है। ऐसी स्थिति में हम क्या बोल सकते हैं, I R one, I R one धन आई आर टू ऋण 12 वोल्ट बराबर शून्य, या फिर हम बोल सकते हैं आई आर वन धन आर टू बराबर 12 वोल्ट। इस प्रकार से किसी भी लूप के अंदर कुल मिला के विभव का जो विभव में अंतर का जो मान होता है वो विभवों का योग होता है वो कुल मिलाकर शून्य होता है। अब इन दोनों नियमों का उपयोग करके हम क्या करते हैं, प्रतिरोध निकालने का प्रयास करते हैं। इसी क्रम में जो है हमारे पास में एक प्रश्न है और ये बोल रहा है कि दिए गए परिपथ में परिणामी प्रतिरोध ज्ञात करें। हम कोई दो बिंदु ले लेते हैं, यहाँ पर बिंदु ए ले लिया हम लोगों ने और यहाँ पर बिंदु बी ले, बी ले लिया। तो जब धारा ए से अंदर घुसेगी और बी से बाहर निकलेगी तो कुल मिला के प्रतिरोध का मान निकालना है। अब यहाँ पर जो है सामान्य तरीके से यदि हम किरचा-, किरचॉफ का नियम का उपयोग किए बगैर यदि हम यहाँ पर प्रतिरोध का मान निकालने का प्रयास करेंगे तो हम उलझ कर रह जाएंगे। इसीलिए काम को आसान बनाने के उद्देश्य से किरचॉफ का नियम हमारे सामने आया। परीक्षा की दृष्टि से क्या सोचा जाए? परीक्षा की दृष्टि से किरचॉफ का नियम जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन किरचॉफ के नियम के ऊपर आधारित व्हीटस्टोन ब्रिज है, मीटर सेतु है, उसके बाद में आम, पोटेंशियोमीटर है, ये सारे के सारे ऐसे अनुप्रयोग हैं जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाते हैं। इसलिए हमारा काम क्या है, हमारा काम क्या है कि इसको जल्दी से सीखेंगे और इसको सीखने के बाद में चीज़ें दिमाग में रखेंगे ताकि हम आने वाली चीज़ों को समझ पाएँ। आप बिल्कुल जो है ध्यान लगाकर यहाँ पर देखते रहिए ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। सबसे पहले देखिए कि यही जो ये कैसा दिख रहा है आपको, घनाभ दिख रहा है, और यही घनाभ जो है हम लोगों ने यहाँ पर बना लिया। अब यहाँ पर जो है घन को जो है पकड़ के हम यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर पॉइंट ए है जिससे विद्युत धारा ए आती है अंदर। अब विद्युत धारा आई यहाँ पर आ रही है तो इस धारा को यहाँ पर बंटना है, और ये धारा कैसे बटेगी तो हम यहाँ देखते हैं कि अगर हम लोगों ने मान लिया कि यहाँ पर धारा I one है और इसके बाद में बाकी दोनों धाराएं, क्योंकि इनके बाद का जो परिपथ है वो बिल्कुल एक जैसा है, इसलिए इन दोनों धाराओं का मान एक जैसा होगा। हम लोगों ने मान लिया कि ये आई टू है और ये भी आई टू है। आगे बढ़िए, अब यहाँ पर I one ले लिया हम लोगों ने, यहाँ पर हमको आई टू और आई टू मिल गया। अब यहाँ पर जो है हमको क्या मिल रहा है, एक जंक्शन मिल रहा है। इस जंक्शन से जो है हमको एक धारा यहाँ पर I three ले लेंगे तो दूसरी धारा जो है वो आई ऋण आई टू ऋण I three हो जाएगी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो है कुल मिला के धारा का नाम मान आई टू है, इसमें से I three हम लोगों ने यहाँ खर्च किया तो बचा हुआ हिस्सा यहाँ खर्च होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमको I three मिला और यहाँ पर आई टू ऋण I three मिला। इसी प्रकार से जब यहाँ हम देखेंगे तो ये आई टू धारा यहाँ इस जंक्शन एच पर पहुँची और यहाँ से हमको I three धारा का मान मिल गया और ऊपर जो है हमको आई टू माना माइनस I three ये धारा मिली। अब देखिए ये दोनों धाराएं यहाँ जाकर मिल रही हैं तो जंक्शन ई पर जो है दोनों धाराएं मिलेंगी और हमको यहाँ पर two I two minus I three ये धारा का मान मिलने वाला है। देखिए यहाँ पर हम लोगों को ये, ये धारा का मान मिल गया। अब यहाँ देखिए कि यहाँ से I three धारा आ रही है, यहाँ जंक्शन एफ में two I two minus I three धारा जो है अब हम यहाँ बी बिंदु के बारे में सोचेंगे। बी बिंदु में सी से आने वाली धारा और जी से आने वाली धारा दोनों का मान बराबर होना चाहिए, जो कि मिलकर आई धारा बनाएगी। मतलब ये भी आई टू होना चाहिए और ये भी आई टू होना चाहिए। और ये कब हो पाएगा? जब यहाँ से I three धारा मिलेगी और यहाँ से ये आने वाली धारा हमको क्या मिल जाएगी, आई टू ऋण I three मिल जाएगी। इसी प्रकार से यहाँ पर भी धारा का मान आई टू ऋण I three होने वाला है। आगे हम देखेंगे तो हमको आई टू ऋण I three यहाँ और आई टू ऋण I three यहाँ मिल गया। अब देखो आई टू ऋण I three में I three और जुड़ गया तो यहाँ पर हमको आई टू धारा और यहाँ पर आई टू धारा मिलेगी। आई टू यहाँ मिला और आई टू यहाँ पर भी मिला। इस प्रकार से जो है हम लोगों ने पहले नियम का उपयोग करके, जंक्शन के नियम का उपयोग करके सभी जगह धाराओं के मान रखे। हमको, हम ये भी कर सकते थे कि सारी धाराओं का मान अलग-अलग रख लेते, लेकिन इस पर हमको कुछ गणनाएं करनी है, इसलिए हम कम से कम चरों का, कम से कम वेरिएबलों का उपयोग करने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर जो है अब हमको आई धारा वापस मिल गई, जो कि I one धारा से टू आई टू धारा मिल जाती है, तो हमको पूरा I one मिल जाता है। अब हम क्या करेंगे, इसका उपयोग करके जो है हम आगे की गणनाएं करेंगे। चलिए आइए देखते हैं। आगे की गणनाएं करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पर बैटरी लगा दी। बैटरी लगाने के बाद में इस बिंदु का मान नाम x और इस बिंदु का नाम y रख दिया। और अब हम जो है विभिन्न तरीके के लूप का नियम और उसके बाद में जंक्शन के नियम, इन दोनों का उपयोग करते चलेंगे और हमें यहाँ पर कुल मिला के धाराओं का मान पता चलेगा। चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले हम loop X A B Y का जो है उपयोग करेंगे। यहाँ पर देखिए X है, ये बिंदु है A, ये बिंदु है B और ये बिंदु है Y। अब यहाँ पर जो हमको लूप नज़र आ रहा है उसमें मान लेते हैं कि इस बैटरी का ई एम एफ ई है, तो हमको पता चलेगा कि आई वन गुणा आई वन गुणा आर, क्योंकि हम लोगों ने हर एक प्रतिरोध एक बराबर लिया था, तो आई वन गुणा आर, आई वन गुणा आर ऋण ई बराबर शून्य, या यहाँ से हम बोल सकते हैं आई वन आर बराबर ई। ये हमारा पहला समीकरण हुआ, इसका नाम रख देते हैं ए। दूसरा समीकरण के लिए हम दूसरा लूप लेंगे X A D C B Y. यहाँ पर फिर से देखिए ये एक्स है, ये ए है, ये डी है, ये सी है, ये बी है और ये वापस से हम वाई में पहुंच गए। यहाँ पर विभवांतर जो है या कि ई एम एफ है उसका मान ई है। चलिए तो यहाँ पर से हम देखेंगे एक्स मतलब ए डी, ए डी में क्या मान है, तो ए डी में मान है आर गुणा आई टू धन डी सी में मान है आर गुणा आई थ्री धन आर, यहाँ देखिए सी बी में आर गुणा आई टू ऋण ऋण ई, या फिर हम डायरेक्टली ई लिख सकते हैं। तो इस तरीके से हमको पता चला कि टू आई आई टू धन आई थ्री बराबर ई बटा आर. हम लोगों ने आर को कॉमन ले लिया, या ई बटा आर जो है हमारा कुल मिला के आई के बराबर होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। Loop X A D E F G B Y, यहाँ पर देखते चलिए, ये एक्स है, यहाँ ए है, यहाँ डी है, यहाँ ई है, उसके बाद में ई के बाद में क्या है, एफ है, एफ के बाद में हम लोगों ने जी और यहाँ पर बी और फिर से यहाँ पहुँच गया वाई, यहाँ मान ई है। जैसा जैसा मान हमको दिखाई देता है, देखिए आई टू आर धन, ये आई टू आर हो गया। इसके बाद में हमको जो है डी ई में क्या मिलता है, I two minus I three, I two minus I three R धन two I two minus I three R, two I two minus I three R धन। अब यहाँ से देखेंगे तो एफ जी में मान है I two minus I three, I two minus I three गुणा आर, हम पहुंच गए जी, फिर आई टू आर धन आई टू आर और ये किसके बराबर हो गया, ई, ई के बराबर हो गया। अब यहाँ से हम देखेंगे हमारे पास में कौन-कौन सी चीज़ें रिपीट हो रही हैं, यहाँ आई टू और यहाँ आई टू, मतलब हमको टू आई टू मिल गया धन एक बार, दो, तीन बार और ये चार बार, तो हमको मिला चार I two minus I three और इसका मान हो जाएगा ई के बराबर। तो यहाँ से अगर हम देखेंगे तो ये हो जाएगा टू आई टू धन चार आई टू ऋण चार आई थ्री बराबर ई। अब यहाँ से हम देखेंगे तो ये होगा चार और दो छः आई टू, छः आई टू ऋण चार आई थ्री बराबर ई, ई बटा आर, ठीक है, ई बटा आर, ई बटा आर. तो इस तरीके से हम समीकरण बनाते चलेंगे। Loop C D E F यहाँ पर से देखने के लिए मजा आएगा, समझ में आएगा, सी डी ई और एफ। अब यहाँ से देखिए आपको धारा के दिशा के बारे में बात करते बनेगा। हम डी से चालू करते हैं तो डी से चालू करेंगे तो ये हो जाएगा आई टू ऋण आई थ्री गुणा आर धन टू आई टू ऋण I three, two I two ऋण I three और यहाँ पर गुणा आर और उसके बाद में धन आई टू ऋण I three और ये भी गुणा आर और ये किसके बराबर हो जाएगा, यहाँ पर देखिए ऋण का चिन्ह लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर हम धारा के विपरीत दिशा में, धारा किधर चल रही है, धारा इधर चल रही है, हम धारा के विपरीत दिशा में जाकर देख रहे हैं, तो ऋण I three are बराबर शून्य हो जाएगा क्योंकि एक लूप है और लूप में कुल मिला के जो विद्युत विभव में अंतर है उसका मान शून्य हो जाता है। अब यहाँ पर देखेंगे तो आई टू ऋण I three, I to ऋण I three और आई टू ऋण I three, तो यहाँ पर चार आई टू ऋण I three बराबर, ये ऋण का चिन्ह दूसरी तरफ ले जाएंगे तो ये हो जाएगा I three और आर और आर कट जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हो जाएगा चार आई टू ऋण I three बराबर चार I three बराबर I three और यहाँ से हमको पता चल जाएगा चार आई टू बराबर पाँच I three, ये हमारा समीकरण दो हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको जो है आइडिया लग रहा होगा। हम ये पूरा प्रश्न सॉल्व नहीं करेंगे, हम ये सीखेंगे कि हम इसको कैसे करते हैं। इसके बाद में इसकी उपयोगिता हो जाती है समाप्त। आप कंपटीशन एग्जाम के समय में अगर इसको दोबारा अटेम्प्ट करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन परीक्षा की दृष्टि से हमारे लिए जो महत्वपूर्ण है वो है इसके अनुप्रयोग, जो आपको अगली वीडियो में दिखेंगे। चलिए आइए देखते हैं अब लूप ए एच जी बी, यहाँ पर देखते हैं लूप ए एच जी बी और यहाँ है ये देखिए ए और ये हो गया एच, ये हो गया जी और ये हो गया बी। तो यहाँ से हमको दिखाई देगा I two R, I two R धन I three, I three R धन आई टू आर ऋण I one are बराबर शून्य, या हम बोल सकते हैं यहाँ पर है टू आई टू आर धन I three are बराबर I one are, और यहाँ से बोल सकते हैं हम two I two plus I three is equal to I one. अब यहाँ पर जो है अगर आप ध्यान देना चाहें तो हम क्या देख सकते हैं, चार आई टू बराबर पाँच I three होता है। तो यहाँ पर जो है अगर हम पूरी तरीके से दो का गुणा कर दें तो यहाँ पर भी हमको दो का गुणा करना पड़ेगा, और ऐसी स्थिति में हमको जो चीज़ें नज़र आएंगी, यहाँ देखिए ये हो जाएगा चार आई टू धन दो I three बराबर दो I one, और चार आई टू का मान पाँच I three के बराबर होता है। यहाँ देखो चार आई टू का मान पाँच I three के बराबर होता है, तो यहाँ हम लिख सकते हैं पाँच I three धन दो I three बराबर दो I one, और यहाँ से हमको पता चल जाएगा पाँच और दो सात I three बराबर दो I one, या यहाँ से हम बोल सकते हैं कि I one बराबर I one बराबर सात बटा दो I three.
ये एक रिलेशन हमको समझ में आया। इसी प्रकार का एक और रिलेशन हम क्या का क्या ले सकते हैं, यहाँ पर दो आई टू है, यहाँ पर अगर हम पाँच का गुणा करें तो हमको यहाँ पर भी पाँच गुणा करना पड़ेगा। देखिए हमारे पास में क्या था, दो आई टू धन आई थ्री बराबर आई वन। अब यहाँ पर हम जो है पूरे में पाँच का गुणा कर देते हैं, तो यहाँ पर भी हमको पाँच का गुणा करना पड़ेगा और यहाँ से हमको क्या नज़र आएगा, यहाँ से नज़र आएगा दस आई टू धन पाँच आई थ्री बराबर पाँच आई वन। अब देखिए पाँच आई थ्री जो है चार आई वन के, चार आई टू के बराबर होता है, तो दस आई टू धन चार आई टू बराबर पाँच आई वन, और यहाँ से हम बोल सकते हैं चौदह आई टू बराबर पाँच आई वन, या फिर आई वन बराबर चौदह बटे पाँच, और उसके बाद में I one, I, I to के बारे में पता चल गया। तो इस तरीके से जब हम देखते हैं तो हमको क्या समझ में आता है, हमको समझ में आता है आई वन, आई टू और आई थ्री के मान पता चलते हैं। I one का मान I one ही है, आई टू का मान, आई टू का मान पाँच बटे चौदह, पाँच बटे चौदह आई वन है, और आई थ्री का मान, आई थ्री का मान दो बटे सात, दो बटे सात आई वन है। इस प्रकार से हमको हमारे लूप में बहने वाली धाराओं के बारे में पता चल गया। जब हम धाराओं के बारे में पता लगा सकते हैं तो हम उनसे जुड़े हुए प्रतिरोधों के बारे में भी बात कर सकते हैं। इस प्रकार से हमको यहाँ पर रिजल्टेंट प्रतिरोध निकालने की क्षमता मिल जाती है। तो इस तरीके से हम लोगों ने सारी बातें डिस्कस करी, किरचॉफ का नियम सीखा। मिलते हैं हम अगले वीडियो में और इसके अनुप्रयोगों के बारे में भी सीखेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ध्यान रखें कि पी वाई क्यू की सीरीज़ चल रही है और यहाँ हम तैयारी कर रहे हैं परीक्षाओं की, तो आप परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण इस विषय पर ज़रूर चर्चा करें और आप हमारे एप्लीकेशन पे आएँ जहाँ से आपको यहाँ इससे जुड़े हुए महत्वपूर्ण टॉपिक मिल जाते हैं। धन्यवाद।